महाराष्ट्र की राजनीति हमेशा से शिवाजी के इर्द गिर्द रही है और अब जब महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव है तो शिवाजी फिर से याद आ रहे हैं। क्यों याद आ रहे हैं शिवाजी और क्यों जिक्र हो रहा है दिल्ली की सल्तनत और महाराष्ट्र का? दरअसल खुद को शिवाजी का वंशज बताने वाले उदयन राजे भोसले ने एनसीपी छोड़ बीजेपी का रुख किया है। बस यहीं से राजनीति शुरू हो चुकी है। एनसीपी प्रमुख शरद पवार ने शिवाजी का जिक्र करते हुए, मराठाओं का जिक्र करते हुए, महाराष्ट्र का जिक्र करते हुए कहा कि कभी शिवाजी ने दिल्ली के आगे घुटने नहीं टेके, पर खुद को उनके वंशज बताने वाले उदयराज भोसले ने घुटने टेक दिए। शरद पवार ने यह बात सीधे तौर पर तो नहीं कही, पर उनका इशारा इसी ओर है, क्योंकि महाराष्ट्र में शिवाजी जीत और हार में बड़ा रोल निभाते रहे हैं। शिवाजी हमेशा से चुनावी मुद्दा बने रहे हैं। हालांकि पिछले 10 सालों से फाइलों में शिवाजी का स्मारक दबा था, लेकिन सत्ता में आते ही बीजेपी ने इस मुद्दे को हत्या लिया और 3600 करोड़ रुपए के स्मारक का शिलान्यास कर दिया। अब एक बार फिर शिवाजी को राजनीति में खींचा जा रहा है और इस बार बीजेपी नहीं बल्कि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के दिग्गज नेता शरद पवार ने शिवाजी को राजनीति में खींचने की कोशिश की है। दरअसल बैंक घोटाले में नामजद किए जाने के बाद शरद पवार ने एक बयान दिया कि महाराष्ट्र दिल्ली के तख्त के आगे कभी नहीं झुका। अपने इस बयान से पवार ने महाराष्ट्र की अस्मिता को जोड़ा और विरोधियों के प्रहार को पूरी तरह से नाकाम करने की कोशिश की। शरद पवार के इस बयान का साफ मतलब है कि महाराष्ट्र के आदर्श शिवाजी रहे हैं और जिस तरह वो कभी दिल्ली के तख्त के आगे नतमस्तक नहीं हुए, उसी तरह वो भी केंद्र सरकार के आगे झुकेंगे नहीं। आपको बता दें कि शरद पवार पिछले 40 सालों से महाराष्ट्र की राजनीति के धुरी रहे हैं। उन्होंने अपने ऊपर लगे भ्रष्टाचार के आरोपों के जवाब में ऐसा भावनात्मक बयान दिया है। साथ ही महाराष्ट्र की अस्मिता को जगाने की कोशिश की है ताकि ईडी ने money laundering मामले में पूछताछ के लिए जो कदम उठाया है उसे साजिश करार दिया जा सके और इसे भावनाओं से जोड़कर लोगों को अपनी ओर मोड़ा जा सके। ध्यान रहे, शरद पवार अपने ऊपर लगे आरोप के बाद इसे महाराष्ट्र से जोड़कर पेश कर रहे हैं। वो इतिहास की सुनहरी यादों की तरफ लोगों को ले जा रहे हैं, जब शिवाजी महाराज दिल्ली के शासक औरंगजेब को सीधे चुनौती दिया करते थे। इतना ही नहीं, शरद पवार जानते हैं कि उनके और उनके भतीजे अजित पवार के ऊपर उठ रही उंगलियां महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में बीजेपी और शिवसेना के लिए एक बड़े शस्त्र का काम करेंगी। दोनों पार्टियां इसे विधानसभा चुनाव में कांग्रेस और एनसीपी के खिलाफ जोरदार तरीके से इस्तेमाल करेंगी। यही कारण है कि शरद पवार को शिवाजी याद आ रहे हैं, उन्हें लेकर बयानबाजी कर रहे हैं, मगर उनकी ये बयानबाजी उन्हें कितनी मदद देगी ये देखना होगा। फिलहाल सच तो ये है कि एनसीपी के सारे दिग्गज नेता बीजेपी में जा रहे हैं। ऐसे में एनसीपी छटपटा रही है और ये छटपटाहट शरद पवार के बयान से समझी जा सकती है।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए newsnasha की वेबसाइट पर जाएं। आपको टाइप करना होगा सिर्फ newsnasha.